सात से आठ परसेंट आज ट्रेड गेन कर रहा है, वो है RK forging. इंजीनियरिंग स्टॉक्स और मैन्युफैक्चरिंग स्टॉक्स में वैसे ही बाजार की काफ़ी रुचि है वहाँ, क्योंकि विजिबिलिटी ज़्यादा है अर्निंग्स की, ऑर्डर फ्लो की विजिबिलिटी ज़्यादा है। और उसी के अंतर्गत आज जो खबर आई है वो एल वन बिडर बन गए हैं एक और सरकार के रेलवेज के बड़े ऑर्डर के साथ, टीटागढ़ के साथ में मिलके उनको बोली लगाई थी और उस वो बोली के लिए एल वन बिडर है और इसी के चलते उस अनाउंसमेंट पे स्टॉक करीब साढ़े सात परसेंट गेन कर रहा है। Lalit Khaitan जी हमारे साथ जुड़ रहे हैं। ललित जी, पहली बात तो शुक्रिया हमसे बात करने के लिए, कंग्रेचुलेशंस। मुझे याद आ रहा है कि मैं आपसे कोविड टाइम पे अपने घर से बैठ के आपका इंटरव्यू कर रहा था और उस, उस समय आपने एक बात कही थी जो मेरे दिमाग में बैठ गई, वो ये कि विजिबिलिटी कारोबार की उस समय बहुत लो थी, सब जगह त्राही त्राही हो रही थी, लेकिन आपकी कंपनी कैपेसिटी एडिशन करे जा रही थी, ये सोच के कि जब वापस चीज़ें नॉर्मलाइज होंगी और बिजनेस कारोबार सब कुछ नॉर्मल होगा तो आपके पास तो रेडी कैपेसिटीज़ होंगी जो कंपटीशन से आगे होंगी। और मैं देख रहा हूँ कि आपकी कंपनी काफ़ी अग्रेसिव हो गई है लास्ट दो चार क्वार्टर में, क्योंकि वो सारी कैपेसिटीज़ वापस आ रही हैं। तो ज़रा वहाँ से बताएं कि आपको इतने बड़े बड़े ऑर्डर्स के लिए आप अग्रेसिवली बिड कर रहे हैं, जीत भी रहे हैं, क्या ये उसी का आ, फल अब मिल रहा है आपको?
नहीं, सर्टनली तो पिछले सात आठ क्वार्टरों में जो हमारी परफॉर्मेंस आई है, निश्चित रूप से जो हमने कैपेसिटी एडिशंस किए पिछले तीन चार सालों में, उसका नतीजा है। और वो हमने जो कैपेक्स किया उसका आज हमारे को रिजल्ट मिल रहा है और आने वाला समय भी ये कैपेक्स चलता रहेगा और ये ग्रोथ भी आती रहेगी, क्योंकि हमारी कंपनी ऑलवेज ग्रोथ की ओर देखती है और आने वाले समय के पहले कैपेक्स करना चाहती है। तो ये स्ट्रेटजी हमारी कायम रहेगी और सर्टनली उसका पॉजिटिव रिजल्ट मिल रहा है। ये जो एल वन हुए हैं ये एक अलग स्ट्रीम है और ये हमारे नॉन ऑटो जो इनिशिएटिव है उसको बढ़ावा दे रहा है। और वहां पर जो हम चाह रहे थे कि हमारा शेयर बढ़े नॉन ऑटो में, ताकि ये साइक्लिकल नेचर जो है हमारी इंडस्ट्री का उसको मिटिगेट कर पाए, और उसकी तरफ ये बहुत बड़ा कदम है। और हमें लगता है कि अब, अब जब हम एल वन हो गए हैं तो यहाँ भी हम सक्सेसफुल होंगे।
ठीक है ललित जी, ये जो आप बता रहे हैं कि नॉन ऑटो वाले में आप बड़ा बनना चाहते हैं और आपकी बैलेंस शीट स्ट्रांग करना चाहते हैं, रेलवे के अलावा कोई और टारगेट एरिया है जहां पर आप नॉन ऑटो में थोड़ा बड़ा होना चाहते हैं, या फिर रेलवे ही आपके लिए इतना बड़ा कॉर्पस हो जाएगा कि रेलवे और ऑटो बस बहुत हो गया?
नहीं नहीं, रेलवे सर्टनली एक बड़ा एरिया है, लेकिन उसके अलावा हम काफी फोकस्ड हैं oil एंड गैस सेगमेंट में, फार्म इक्विपमेंट में और ऑफ हाईवे में। ये चार एरिया हैं जहां पर हम बहुत ज्यादा फोकस कर रहे हैं और सब में हम अल्टीमेटली हमारा टारगेट है कि हमारी बैलेंस शीट जब दो हजार छब्बीस में हम पांच हजार करोड़ की टॉप लाइन करें तो कम से कम तीस प्रतिशत हम नॉन ऑटो से लेके आए।
आमतौर पर जब देखा जाता है, जब बिडिंग होती है और लोएस्ट बिडर को ऑफकोर्स बेनिफिट मिलता है, लेकिन बोलियां आसपास की होती है। लेकिन अगर आपकी कंपैरिजन देखें, जो अपना एक सोर्सेज से जो फिगर्स निकल कर आ रही हैं, आपकी जो इस टेंडर के लिए पूरी जो बिड थी वो काफी कम थी as compare to Bharat Forge हो, सेल हो, इतना बड़ा डिफरेंस कैसे?
आ, ये उनकी कॉस्टिंग पे मैं कमेंट नहीं कर सकता। हमने अपनी कॉस्टिंग काफी अच्छे तरीके से की है और हमने काफी ग्लोबल मार्केट को भी कंसीडर किया है, क्योंकि हम केवल रेलवे के ऑर्डर को नहीं देख रहे हैं और हम आ, काफी बड़ी कैपेसिटी और ओवरऑल वर्ल्ड मार्केट के हिसाब से देख रहे हैं और हमें लगता है कि बहुत अच्छी प्रॉफिटेबिलिटी आएगी इसमें भी और रेलवे के की जो मेरे ख्याल से बेस प्राइस है उससे ऊपर ही है ये।
ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया मिस्टर खेतान आज समय देने के लिए। Wish you luck for this order as well as future quarters also. चलिए, तो ये तो RK Forging और हम देख रहे हैं कि स्टॉक में एक अच्छा खासा इंपैक्ट भी इस एल वन बिडर होने के चलते साढ़े सात परसेंट तक की तेजी आप देख रहे हैं।
Thank you.
बाजार में भी इनफैक्ट जो मोमेंटम था, जिस लेवल्स पर आप खुले थे वहीं उसके आसपास आपने सस्टेन किया है।